दोस्तों नमस्कार, मैं हूं एस के भट्टी, एक बार फिर से आपके अपने चैनल एजुकेशन एंड JOB पर आपका स्वागत है। जी हां दोस्तों, HTET को लेकर हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड की तरफ से बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आई है जो आपके साथ में शेयर करेंगे। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इन फ्यूचर हम आपके लिए कोई भी वीडियो लेकर आते हैं उसका नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुँच सके। तो दोस्तों सबसे पहले ब्रेकिंग न्यूज़ अपना चैनल जो एजुकेशन एंड JOB है वो आपको प्रोवाइड करा रहा है। तो देखिए दोस्तों क्या ब्रेकिंग न्यूज़ आई है वो ध्यान से सुनिए। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को पता होगा 18 और 19 दिसंबर को जो है हरियाणा अध्यापक पात्रता परीक्षा का जो है सफल संचालन करवा लिया गया था। रिजल्ट के इंतज़ार में काफ़ी सारे परीक्षार्थी हैं और पिछली जो मैंने HTET की वीडियो डाली थी उसमें भी कमेंट्स आया था। और आप सभी को पता होगा HTET का रिजल्ट आने से पहले जो है हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड द्वारा HTET के सभी कैंडिडेट्स की जो है Biometric Verification करवाई जाती है और एक लिस्ट डाली जाती है, तो सभी उसके इंतज़ार में थे। तो दोस्तों सबसे पहले हम आपको ब्रेकिंग न्यूज़ जो है दे रहे हैं कि HTET की जो Biometric Verification है उसकी तिथि आ चुकी है। जी हाँ दोस्तों, यह बिल्कुल सत्य है। हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड के अध्यक्ष प्रोफेसर डॉक्टर जगबीर सिंह एवं सचिव श्री कृष्ण कुमार जी एचसीएस ने यहाँ जानकारी देते हुए बताया कि हरियाणा अध्यापक पात्रता परीक्षा यानी HTET परीक्षा 2021 का जो आयोजन 18-19 को करवाया गया था, इस परीक्षा का परिणाम घोषित होने से पूर्व अभ्यर्थियों की जो है आयरिस Biometric Verification होनी आवश्यक है। जी हाँ दोस्तों, अभ्यर्थियों की सुविधा को देखते हुए 20 जनवरी से 23 जनवरी 2022 प्रातः 9 बजे से साढ़े पाँच बजे तक राज्य के सभी 22 जिलों में यह प्रक्रिया पूर्ण करवाने हेतु केंद्र स्थापित किए गए हैं। इसके अतिरिक्त अन्य राज्यों से संबंधित अभ्यर्थी अपने साथ लगते जिलों में जाकर यह प्रक्रिया पूर्ण कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, यह बात बिल्कुल सत्य है। 20 जनवरी से 23 जनवरी की जो है तिथि आ चुकी है। बायोमेट्रिक आयरिस जो Verification होगी। और उन्होंने आगे बताया कि विशेष परिस्थितियों में अभ्यर्थी 22 जिलों में स्थापित केंद्रों में से किसी भी केंद्र पर जाकर यह प्रक्रिया पूर्ण करवा सकता है। तो दोस्तों आपको बता देना चाहते हैं, अगर कोई कैंडिडेट जो किसी कारणवश अपने होम डिस्ट्रिक्ट में नहीं है, वो किसी दूसरे डिस्ट्रिक्ट में गया हुआ है किसी कार्य से या किसी अपने निजी कार्य को लेकर, तो दोस्तों वो अपने साथ लगते ज़िले में, जिस ज़िले में वो गया है वहाँ भी अपनी जो Biometric IRIS Verification करवा सकता है। और उन्होंने बताया कि अभ्यर्थी द्वारा अपना मूल पहचान पत्र एवं मूल प्रवेश पत्र जो एडमिट कार्ड वो लेकर आना है। और उन्होंने बताया कि 11 जिलों में जहां Verification होनी है उनके विद्यालयों की सूची व जिन अभ्यर्थियों की जो आयरिस Biometric Verification होनी है उसकी सूची बोर्ड की आधिकारिक वेबसाइट www.bses.org.in पर 19 जनवरी 2022 से उपलब्ध होगी। जी हाँ दोस्तों, जो लिस्ट है वो 19 जनवरी को ऑफिशियल वेबसाइट पर अपडेट हो जाएगी और आपको तुरंत सूचित कर दिया जाएगा। इसको लेकर भी मैं एक वीडियो आपके पास आऊँगा। और दोस्तों, अंत में उन्होंने बताया कि केवल सूची में दिए गए अनुक्रमांक वाले अभ्यर्थी द्वारा ही यह प्रक्रिया पूर्ण की जानी है। इन अभ्यर्थियों को इनके पंजीकृत मोबाइल नंबर पर भी इस संदेश हेतु मैसेज भेज दिए जाएंगे। बोर्ड वेबसाइट पर उपलब्ध सूची में से जो अभ्यर्थी इन तिथियों में यह प्रक्रिया पूर्ण नहीं करते हैं तो उनका परिणाम घोषित नहीं किया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट पर जो है वो एक लिस्ट डाली जाएगी जो 19 जनवरी को लिस्ट अपडेट होगी और उसमें जो रोल नंबर दर्शाए जाएंगे केवल उन्हीं अभ्यर्थियों को जो है यह बायोमेट्रिक जो आयरिस Verification होनी है वो कंप्लीट करवानी है। और जो इस तिथियों में जो है Verification नहीं करवा पाएगा तो उनका रिजल्ट रोक लिया जाएगा। तो दोस्तों, इसलिए 20 जनवरी से 23 जनवरी तक प्रातः 9 बजे से साढ़े पाँच बजे तक जो स्कूलों की लिस्ट साथ में प्रोवाइड करवाई जाएगी वहां जाकर यह Verification करवाना सुनिश्चित करें, अन्यथा आपका जो है रिजल्ट रोक लिया जाएगा। तो दोस्तों, इस प्रकार की आगे भी बड़े-बड़े अपडेट्स पाने के लिए चैनल के साथ जुड़े रहें। धन्यवाद।